Namaskar Dosto, टेक अमृत में आपका स्वागत है। भारत सरकार ने whatsapp को टक्कर देने के लिए भारत में अपना स्वदेशी Messenger App Launch कर दिया है, जिसका नाम है sandes App। ये भारत का पहला स्वदेशी Messenger App है। इसे Government Instant Messaging System भी कहा जाता है, GIMS नाम से भी जाना जाता है। Data Privancy को लेकर हमने 2020 में काफ़ी बड़ी खबरें पढ़ी। इसके लिए सरकार ने इंटरनेट कंपनियों को अपनी सर्वर भारत में ही लगाने की आदेश दी है। फिर 2020 सितंबर से सैकड़ों चाइनीज़ डेवलपर्स के ऐप को भारत में बैन करना और aatmanirbharbharat कंपनी के तहत भारतीय डेवलपर को सुरक्षित देसी ऐप विकसित करने के लिए प्रोत्साहित करना हुआ। और अब whatsapp का नया भारतीय विकल्प WhatsApp alternative Sandes app launch हुआ है। हाल ही में प्राइवेसी पॉलिसी में बदलाव करने के बाद whatsapp ने दुनिया भर में काफ़ी चर्चा में रहा। करोड़ों यूजर्स ने टेलीग्राम और सिग्नल ऐप का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। बिजनेस स्टैंडर्ड की रिपोर्ट के अनुसार भारत सरकार ने नया sandes App Launch किया है, जो whatsapp का एक Instant Messaging विकल्प है। ऐप पूरी तरह से भारतीय है और फिलहाल ट्रायल बेसिस पर काम कर रहा है। इस ऐप को Government Instant Messaging System GIMS कहा जा रहा है। अभी इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है कि ऐप को केवल सरकारी कर्मचारियों के लिए पेश किया गया है। हो सकता है आने वाले दिनों में इसे आम जनता भी यूज कर सकते हैं। इस sandes App का अधिक अधिक जानकारी के लिए आप www.gims.gov.in पर जाके इसके सारे इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हैं।